हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे IND versus ENG Dream11 prediction. India England का टेस्ट मैच है, टेस्ट मैच नंबर फोर, टू वन से सीरीज में इंडिया आ गया है। इंग्लैंड ने अपनी इलेवन अनाउंस कर दिया और हो गए बड़े चेंजेस। ओले रॉबिन्सन इस मैच में खेलेंगे, बाशिर की वापसी हो गई है, कौन दो प्लेयर बाहर गए हैं वो भी बात करूंगा। इंपॉर्टेंट न्यूज ये भी है कि बुमराह इस मैच में लगता है नहीं खेलने वाले, इंडिया की टीम में चेंजेस हो गए हैं, नए डेब्यूटेंट भी आपको देखने को मिलने वाले हैं, आरसीबी के एक फास्ट बॉलर भी आ गए हैं। Let's see कि भाई यहाँ पे क्या चेंजेस हैं। लेकिन उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, फाइनल इन्फॉर्मेशन सारी टेलीग्राम पे आती है टॉस के बाद। मैं आपसे सजेस्ट करूंगा आप टेलीग्राम पे जरूर जुड़े। यहाँ बल्लेबाजी क्रम, ऑडियोज, गेम चेंजर्स, इवन जो सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट मिनट तक अपडेट्स रहते हैं मैं आपको बता देता हूँ। तो आप जरूर हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में। यूट्यूब पे अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया, आप यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें एंड ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। ये करने से ऐसा होगा मेरी सब वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएगी और सबसे पहले आप देख पाएंगे। अब दोस्तों ये मैच का होने वाला है, रांची में होने वाला है। जनरली रांची का ट्रैक रहता है भाई अच्छे खासे रन्स करो एक इनिंग्स में, उसके बाद अपने स्पिनर्स के थ्रू विन कर जाओ, ठीक है। लेकिन एक ना एक बड़ी इनिंग्स यहाँ पे आती है। बट जब कप्तान स्टोक्स ने इंग्लैंड के यहाँ का ट्रैक देखा, उन्होंने बोला कि ऊपर से तो मुझे ये ट्रैक हरा दिखा है, बट अंदर से ये क्रम्बली है। क्रम्बली उन्होंने वर्ड यूज किया, क्रम्बली का मतलब टूट जाएगा जल्दी, स्पिनर्स गेम में आ जाएंगे, ऐसा स्टोक्स ने बोला है। स्टोक्स ठहरे अब इंग्लैंड के कैप्टन, तो उनको तो काफ़ी नॉलेज है ही, है ना, तो उनकी बात नहीं मानेंगे तो किसकी मानेंगे। फिर भी चलिए उनकी बात भी सुनेंगे और पिछले मैच भी हम देखेंगे जो हमारा काम है। इंग्लैंड ने एक बड़ी, यहाँ पे इंडिया ने एक मुझे कहना चाहिए बड़ी इनिंग्स खेली थी, देन साउथ अफ्रीका को ऑल आउट कर दिया था दोनों इनिंग्स में, इनिंग्स के साथ मैच जीता। भाई इस मैच में उनतीस में चौदह फास्ट, तेरह स्पिन को विकेट, फास्ट स्पिन लगभग इक्वल थी, ठीक है, दो रन आउट हुए थे। यहाँ पे नाइन फास्ट के मुकाबले पंद्रह स्पिन, लेकिन ये मैच ड्रॉ हुआ था। ऑस्ट्रेलिया ने चार सौ, इंडिया ने छह सौ, फिर ऑस्ट्रेलिया दो सौ चार पे छह, इतने में मैच ही ड्रॉ हो गया। कहीं ना कहीं भाई बड़ी इनिंग्स भी आई, बट अगेन आपको वही देखने को मिला, स्पिनर्स का गेम बना। तो ओवरऑल चौवन में तेईस फास्ट, अट्ठाईस स्पिन को विकेट है, तीन रन आउट। जब स्पिन को विकेटें ज्यादा है तो मैं आपको यही कहूंगा स्पिन पे भरोसा भी करे, और ये वाले मैच पे स्पेशली मुझे लगता है ज्यादा स्पिन पे काम बनेगा। वैसे ही जो पिच है ना, मुझे लगता है बुमराह की एब्सेंस में इंडिया स्पिनर्स पे रिलाई करने के लिए स्पिनर्स को गेम में लाएगा। अब इस वेन्यू पे देखो रोहित शर्मा खेले थे, उन्होंने सेंचुरी लगा दी थी सीधा सीधा, और दो सौ बारह रन है रोहित के इस ग्राउंड पे, एक ही बार आउट हुए इसलिए एवरेज भी दो सौ बारह है। सिमिलरली जडेजा के दो मैच एक सौ पांच रन एक ही इनिंग्स में आउट हुए हैं यहाँ पे, जबकि उनकी हाफ सेंचुरी दो है। जडेजा के दो मैच बारह विकेट है, अश्विन के दो मैच तीन विकेट है इस ग्राउंड पे। तो भाई जडेजा तो किंग की तरह खेल रहे हैं, वही आप उम्मीद फिर से कर सकते हो। अब टोटल एक सौ चौंतीस मैच में देखो भारत तैंतीस मैच जीता है, इंग्लैंड इक्यावन ड्रॉ हुए हैं पचास, लेकिन कुल मिला के रिसेंट टाइम में देखोगे इंडिया पिछले दो मैच जीता है और भारत के कंडीशंस में वैसे ही इंडिया बेहतर करता है। अब पिछला मैच भी इंडिया जीती, उससे पिछला भी इंडिया क्यों जीती? जायसवाल का दोनों मैच में दोहरा शतक आया, डबल सेंचुरी आई उनकी, है ना। यहाँ पे जायसवाल की डबल सेंचुरी, रोहित की सेंचुरी, जडेजा ने टोटल मैच में सात विकेट भी लिए, एक सौ बारह रन भी, सरफराज ने दोनों इनिंग्स में सिक्सटी मारे, आउट कोई नहीं कर पाया इनको बॉलर। पहले में ये रन आउट हो गए सिक्सटी टू, दूसरी inning 68 not out. Shubman Gill पहली इनिंग जीरो, दूसरी में 91। अश्विन के पास दो विकेट सैंतीस रन, कुलदीप के पास चार विकेट। सेकंड इनिंग्स में नाइट वॉचमैन आए थे, यानी नाइट वॉचमैन जिसको पहले भेज दिया जाता है अपने बल्लेबाजों से पहले मैच के अंतिम डे पे, या मतलब अगर अंतिम फेज पे थर्ड सेशन में विकेट जाए तो कई बार नाइट वॉचमैन आता है। कुलदीप आए थे, सिराज फोर विकेट, ठीक है। यहां बेन डकेट 153, जो रूट अठारह और एक विकेट, सात प्लस एक wicket, Stokes 41 15 and Ollie Pope के भी 39 एंड थ्री आए थे। मजे की बात बता रहा हूं आपको भाई, इस मैच में स्टोक्स ने बोला है अगर जरूरत पड़ी मैं बॉलिंग करूंगा। हालांकि इंग्लैंड दो पेसर लेके उतरा है तो वो जरूरत पड़ेगी कि नहीं, I am confused, but still I have this feeling if required Stokes में बॉल। अब यहाँ पे अगेन जायसवाल का दोहरा शतक, शुभमन गिल की सेंचुरी, वही कहानी है। अक्षर पटेल इस मैच में दो विकेट भी रन भी कर गए, ठीक है। अश्विन 49 रन किए दोनों इनिंग्स में मिला के तीन विकेट, बुमराह इस मैच में नौ विकेट, कुलदीप चार विकेट, कुलदीप के ऊपर भी चार विकेट थी। क्रॉले के इस मैच में दोनों इनिंग्स में सत्तर आए थे, बाकी आप रीड कर सकते हो। हार्टले की पांच विकेटें आई थी, रन भी आए थे, एंडरसन की पांच विकेटें आई थी। ओवरऑल आपने हेड टू हेड देखा ही है ये दो मैचेस का, ये फुल समरी जितने मैचेस हुए उसमें जो रूट टॉप पे ठहरे, लेकिन अभी रन कमा रहे हैं। अश्विन का नाम रन में हाई है भाई, जडेजा आ गए हैं लास्ट मैचेस में रन के बाद। बाकी सबका आप रिकॉर्ड देख सकते हो, जायसवाल 109 की एवरेज, सरफराज 130, पहला मैच पिछला खेले 68 एंड 62 तो हो गए 130। बाकी आप ओवरऑल रन रीड कर सकते हो हेड टू हेड के। अब शुभमन गिल का एवरेज अच्छा नहीं है, बट पिछले दो मैच में स्कोरिंग बेहतर करी है उन्होंने इंग्लैंड के सामने, एटलीस्ट एक इनिंग्स में, ठीक है। Then wickets wise Anderson top पे है, अश्विन टॉप पे है, जडेजा अठारह में तिरसठ विकेट भाई, बाईस में नाइनटी अश्विन, सौ विकेट हो जाएगी हेड टू हेड में इस बारी। एंडरसन सैंतीस में एक सौ पैंतालीस, बाकी आप रीड कर सकते हो। ओले रॉबिन्सन चार मैच इक्कीस विकेटें ऐड हो गए हैं टीम में, बट ओले रॉबिन्सन के विकेट्स इंग्लैंड कंडीशन में थे, ये इंडिया में मैच है, हालांकि इन्होंने इंडिया के सामने बेहतर परफॉर्म किया है। अब आप एक बार सबका फॉर्म देख सकते हो, मैं आपको ज्यादा गौर करने को एक ही प्लेयर पे कहूंगा, आकाशदीप जो ऐड हुए हैं स्क्वाड में, अभी डेब्यू करेंगे इंडिया से खेले तो जो उम्मीद करी जा रही है। राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, आरसीबी में खेलते हैं, पिछले मैच एक विकेट, उससे पिछले में एक, एक विकेट, ये एक ही मैं एक ही इनिंग्स जो है ना आपको एक विकेट बता रहा हूँ, ये उससे पिछले मैच की एक इनिंग्स में चार विकेट, दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, तो फॉर्म में चार चार विकेट आई हैं एक दो बार। अच्छे बॉलर्स है और ये इंडियन कंडीशंस की विकेट है, तो ये अच्छे बॉलर हैं, आपके लिए काम कर सकते हैं। ओवरऑल आप स्टैट्स रीड कर लो, I think वही चेंज होगा। उम्मीद करी जा रही थी कि केएल राहुल को लेके आया जाए, बट केएल राहुल इंजर्ड हो गए, तो आकाशदीप बुमराह की जगह क्यों, क्योंकि बुमराह को रेस्ट दिया भाई, बुमराह भाई तुम रेस्ट करो, पांचवें टेस्ट में बुलाएंगे तुम्हें, इसलिए। यहां पर आप देखोगे एक बार देवदत्त पडिक्कल का फॉर्म अच्छा है, रिसेंट में कर्नाटका के लिए बहुत बढ़िया खेले थे, 151 भी आया, 105, 103, 65, तो मे बी इनको रजत पाटीदार की जगह टीम ले आए, वरना भाई वही टीम रहने वाली है। आरसीबी फैंस खुश हैं क्योंकि रजत भी आ गए, आकाशदीप भी, दो नए प्लेयर उनको देखने को मिल रहे हैं इंडियन टीम में, है ना। अब परफॉर्मेंस देखते हैं कैसी रही। तीन टेस्ट मैच, पहला मैच इंडिया हारा, अगले दो इंडिया जीता है। परफॉर्मेंस देखते हैं भाई। यशस्वी जायसवाल ने हर मैच में रन किए, यहाँ 80, यहाँ 209, यहाँ 214 नंबर। एक इनिंग्स तो सब में अच्छी आई है, तो सीवीसी के अच्छे ऑप्शन है। मैं वीसी सजेस्ट करूंगा क्योंकि जडेजा कप्तानी के बेस्ट ऑप्शन है। रोहित शर्मा के इस मैच में 24 39, यहाँ 14 और 13, यहाँ 131 और 19, तो यहाँ पे बहुत बढ़िया इनिंग्स आ गई। शुभमन गिल की यहाँ 23 और 0, यहाँ 104 की एक अच्छी नौक आई, यहाँ 91 की एक अच्छी नौक आई। इनका भी यही कहानी रहा, एक इनिंग्स खराब एक इनिंग्स बढ़िया। पटीदार ने उतना बढ़िया नहीं किया सीरीज में। सरफराज ने आती 62 68, जडेजा 87 और दो विकेट, दो रन और दो विकेट, तो इस मैच में टोटल चार विकेट थी, 89 रन थे। इस वाले मैच में टोटल 112 रन और सात विकेट। तो भाई पिछले मैच में जडेजा हीरो बने, काम के खिलाड़ी हम सब जानते हैं। ध्रुव जुरेल ने आती 46 किया। अश्विन भाई वैसे ही काफी इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए, हर मैच खेले हैं। इन एवरी मैच ये एटलीस्ट गुड विकेट्स, ठीक है। पहले में छह विकेट थी, दूसरे में तीन विकेट, देन अगले में दो विकेट। कैसे कह रहा हूं दो विकेट, एक विकेट इस इनिंग्स में, एक विकेट इस इनिंग्स में। बाकी कुलदीप यादव की दोनों मैच जो खेले हैं उसमें विकेट निकाली है। आई थिंक इसमें भी इफ I am right विकेटें थी, इसमें भी चार विकेटें आपके पास आ गई, तो कुलदीप का रिकॉर्ड बढ़िया रहा है। ओवरऑल आई थिंक इस मैच में भी चार विकेट थी, ये देखना पड़ेगा, तीन या चार विकेट है इस मैच में भी कुलदीप की। मोहम्मद सिराज पहला मैच अच्छा नहीं किया, दूसरे मैच खेले नहीं, तीसरे मैच में चार विकेट निकाली थी। और नए प्लेयर ऐड हो गए हैं आकाशदीप, ये आपको डेब्यू करते दिखने वाले हैं। अब दोस्तों अब इंडिया का देख रहे हैं तीन मैच का परफॉर्मेंस। सबसे पहले आप देखोगे यशस्वी जायसवाल, पहले मैच में इनका भाई 80 आया, दूसरे मैच में 209 आया, तीसरे मैच में 214 नबाद। तो एक ना एक इनिंग्स इनकी हर मैच में अच्छी आई है, इसलिए आपके अच्छे वाइस कैप्टनसी के कैंडिडेट है। रोहित शर्मा पहले मैच में 24 और 39, दूसरे में फ्लॉप हुए, तीसरे में 131 की अच्छी पारी। शुभमन गिल का तीनों टेस्ट में आप देखोगे ठीक ठाक ही रहा है, पहले मैच में तो चलो फ्लॉप ही हो गए, दूसरे मैच में 104 की नौक आई, तीसरे में 91 की नौक आई, एक इनिंग्स में चले हैं। पटीदार टेस्ट मैच में नहीं चले, सरफराज आते ही अच्छा खेल गए, 130 रन मारे हैं पिछले मैच में, टोटल मिला के यानी 62 और 68 नॉट आउट. नंबर पांच पे बहुत बढ़िया खेले थे जडेजा, पहले मैच में 89 रन और चार विकेट, दूसरे मैच में 112 रन और सात विकेट, क्योंकि भाई दोनों इनिंग्स में मिला के बता रहा हूं मैं। ध्रुव जुरेल आते ही 46 अच्छे खेले थे। अश्विन ने हर मैच में काम किया, पहले मैच में छह विकेट, दूसरे में तीन विकेट, तीसरे में विकेट दो ही है, बट सैंतीस रन भी। सिमिलरली कुलदीप यादव दोनों मैचेस में मिला के चार और चार विकेट निकाली है, तो टोटल आठ विकेट हैं दोनों मैचेस में मिला के। पहला मैच नॉट प्ले. अब सिराज एक ही मैच में चले हैं, जो पिछला मैच था चार विकेट, आकाशदीप खेलेंगे तो डेब्यू होगी, तो कहीं ना कहीं इंडिया अच्छी परफॉर्मेंस के साथ आ रहा है। बेंच की भी आप परफॉर्मेंस एक बार रीड कर लो, हालांकि केएल राहुल बुमराह के खेलने के चांस नहीं है, Axar Patel might get game, Mukesh Kumar might get game, उनकी एक ही विकेट थी मुकेश कुमार की। अब यहाँ पे फुल स्टैट्स है, अगर आपको किसी का देखना है, मैं ज्यादा टाइम यहाँ पे नहीं ला रहा हूं, आपको देखना है देख सकते हो, सीरीज से पहले लिखे जाते हैं आपके लिए। आकाशदीप का जरूर देख लो, तीस फर्स्ट क्लास मैच में 104 विकेट है, मतलब बंदा कुछ स्पेशल करके आ रहा है। इंडिया की विकेट्स पे पेसर ऐसी विकेटें ले फर्स्ट क्लास क्रिकेट में तो कुछ खास तो है। अब इंग्लैंड के कुछ प्लेयर्स आप देखो, देखो सिर्फ 11 प्लेयर हैं, क्योंकि यही इंग्लैंड की 11 है। इंग्लैंड ने इसके बाहर से खिलाड़ी नहीं खिलाना, इंग्लैंड की यही 11 खेलेगी अनलेस कोई लास्ट मैच इंजरी हो। शोएब बशीर ये मैच में खेलेंगे, टॉम हार्टले खेलेंगे, बाकी ओले रॉबिन्सन की फॉर्म देख लो, zero three two three two zero one wicket team में ऐड हो गए हैं, ये चेंज हुआ है। और शोएब बाशिर भी टीम में आए हैं, पिछले मैच में शोएब बाशिर नहीं खेले थे। बाहर कौन गए हैं? बाहर गए हैं मार्क वुड और रेहान अहमद। टॉप सेवन सेम है इंग्लैंड का लास्ट मैच के जैसा, बॉलिंग सेक्शन में चेंज हुआ है। ओले रॉबिन्सन आए हैं मार्क वुड की जगह, रेहान की जगह शोएब बाशिर आए हैं। अब इनकी परफॉर्मेंस देखते हैं कैसी रही है। इंग्लैंड के यही ग्यारह होने वाले हैं, तो आइए आराम से देखते हैं। क्रॉले पहला मैच बीस और इकतीस अच्छा नहीं खेले, दूसरे मैच बहुत अच्छा खेले 76 73, तीसरा मैच अच्छा नहीं खेले। बेन डकेट पहला मैच अच्छा खेले, दूसरे मैच में नॉर्मल खेले, तीसरा मैच में 153 की बहुत अच्छी पारी आई। ओले पोप की पहले मैच में अच्छी पारी, then flop हुए लगातार। जो रूट रेगुलर बेसिस पे फ्लॉप हुए हैं, इनकी अच्छी बात यह है ये बॉलिंग कर जाते हैं। पहले मैच में पांच विकेट ले गए, दूसरे मैच में एक और एक दो विकेट ले गए। हालांकि रूट की बल्ले से पारी अच्छी नहीं आ रही, मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप रूट को इस मैच में ग्रैंड लीग कैप्टन ट्राई कर सकते हो, ठीक है। जॉनी बेयरस्टो की भी बल्ले से अच्छी पारी नहीं आ रही, ट्वेंटीज थर्टीज आ रहे हैं। स्टोक्स का एक सेवेंटी, एक फोर्टी सेवन, एक फोर्टी वन, हर मैच में एक पारी अच्छी आई है, एक खराब, लेकिन इस मैच में स्टोक्स ने बोला जरूरत पड़ी तो मैं बॉलिंग कर सकता हूं। हालांकि they already have two pacers, two lead spinners, then Anders, then definitely Root and Stokes might end up bowling. Foakes का भी कोई बहुत अच्छा नॉक नहीं आया। टॉम हार्टले पहले मैच में नौ विकेट और स्कोरिंग भी अच्छी थी, तेईस और चौंतीस रन थे। दूसरे मैच में इक्कीस रन एक विकेट, दूसरी इनिंग्स में छत्तीस और चार, और पिछला मैच इनका फ्लॉप गया था, वैसे ही अच्छी बॉलिंग कर रहे थे। ओवरऑल एंडरसन का देखोगे दूसरे मैच में पांच विकेट, तीसरे मैच में एक ही विकेट है। शोएब बाशिर इकलौता मैच जो खेले चार विकेट। सबका हमने देख लिया कैसा परफॉर्मेंस रहा है। मैं एक बार इधर आ जाता हूं, मैंने बहुत सुंदरता से I think present किया है तीनों मैचेस का डेटा, आप जिस प्लेयर का देखना चाहें रीड आउट कर सकते हो। मैं बढ़ता हूं आगे दोस्तों, यहाँ पे आप देख रहे हो इंग्लैंड के प्लेयर के फुल स्टैट्स, सभी प्लेयर्स के स्टैट्स हैं। मैं फटाफट आपको गो थ्रू करवा देता हूं, जिसका भी आपको देखना है आप देख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। अब हम दोस्तों थोड़ा सा ना मैचअप्स की तरफ चलते हैं। मैचअप्स में भी आप देखो लिमिटेड नेम है, जो इंग्लैंड से बॉलिंग में खेल रहा है उसी का नाम रखा है, मार्क वुड का नाम आपको नहीं मिलेगा, जो लिखे हैं नाम इंपॉर्टेंट है। रोहित शर्मा भाई, इनको सबसे ज्यादा ये जो खेल रहे हैं प्लेयर्स उसमें एंडरसन ने तंग किया है, इस बारी मैच टू में भी आउट किया था, शोएब बाशिर ने भी एक बारी मैच टू में किया है, हार्टले ने एक ही बार आउट किया है। भाई ओले रॉबिन्सन ने इनको तीन बार आउट किया, बट वो इंग्लैंड कंडीशन थे, तो कोई बहुत खराब मैचअप नहीं है रोहित का। लेकिन रूट का देखोगे एक बार विकेट है जायसवाल के सामने, हार्टले का एक बार है। एंडरसन ने भाई टेस्ट मैच नंबर टू में, जिसमें दोहरा शतक भी मारा था जायसवाल ने, दोनों इनिंग्स में जायसवाल को आउट किया था। बाशिर की करी है खूब पिटाई यशस्वी जायसवाल ने, बेस बॉल जायसवाल हो गया अब, ठीक है। शुभमन गिल हार्टले पे पहले टेस्ट में आउट हुए, दूसरे टेस्ट में जेम्स एंडरसन और बाशिर पे आउट हुए। इनका सबसे ज्यादा जो खराब रिकॉर्ड है एंडरसन के सामने है, हार्टले ने भी थोड़ा तंग किया है। रजत पाटीदार भाई हार्टले के आगे ही आउट हुए थे, पिछ, जो पिछला मैच था उसमें। सेकंड मैच में रेहान अहमद के आगे आउट हुए थे दोनों इनिंग्स में। बट मैं क्यों लिखूं रेहान अहमद का नाम, क्योंकि रेहान अहमद 90% नहीं खेलेंगे ये मैच, ठीक है। जो खेल रहे हैं उन्हीं पे बात करते हैं। सरफराज खान एकदम नॉर्मल है, रविंद्र जडेजा आउट हुए हैं जो रूट पे दो बार, एंडरसन पे पांच बार। एंडरसन ने बहुत तंग किया इनको, इंग्लैंड में तो बहुत तंग किया है। देन हमारे पास ध्रुव जुरेल, ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है, रेहान अहमद ने ही आउट किया एक इकलौती इनिंग्स में, 46 पे ये आउट हुए थे। अब जैक क्रॉली, भाई जैक क्रॉली परेशान हैं यहाँ पे अश्विन से। इसी सीरीज में अश्विन इनको तीन बार आउट कर चुके हैं, एक तो पहले मैच की फर्स्ट इनिंग्स, पहले मैच की सेकंड इनिंग्स और मैच नंबर थ्री में। अक्षर ने भी कई बार इनको आउट किया, टोटल चार बार। बेन डकेट भी अश्विन से परेशान है, कुलदीप ने भी दो बार आउट किया है, तो ये अश्विन सबको भारी पड़ रहे हैं, ठीक है। ओले पोप जडेजा पे आउट हुए हैं, अश्विन पे भी आउट हुए हैं कई बार। इंडिया के स्पिनर्स थोड़े से इन पे हावी पड़ रहे हैं, अक्षर ने भी दो बार आउट किया है। सिमिलर कहानी रूट की है, जडेजा ने कई बार आउट किया है, सात बार, अश्विन ने छह बार, अक्षर ने तीन बार। तो भाई वही है, स्पिनर्स इंडिया के भारी पड़ रहे हैं इंग्लैंड के ऊपर, वो आपको फुल मैचअप्स में देखने को मिलेगा। अब अश्विन ने कितनी बार स्टोक्स को किया है पढ़ लो भाई, ग्यारह बारह बार कर चुके हैं, हर मैच में ही लगभग कर डालते हैं। जडेजा पांच बार, कुलदीप एक बार, अक्षर दो बार। सिमिलर बेस्ट्रो, अक्षर पटेल, जडेजा, कुलदीप। कौन से मैच में कौन कर रहा है ये भी लिखा है मैंने। मैच थ्री में किसने किया? कुलदीप यादव ने, दूसरी इनिंग्स में जडेजा ने, और मैच वन में अक्षर जडेजा ने। जहां बुमराह ने किया वो आपको मैच टू होगा, वो दिखा नहीं रहा, क्यों? क्योंकि बुमराह के खेलने के चांसेस ना के बराबर है। बेन फोक्स अक्षर से परेशान है, बाकी कुलदीप ने भी किया, बट अक्षर से ये बहुत खास है परेशान। अश्विन के आगे सिर्फ एक बार हुआ, एकमात्र प्लेयर जिसने अश्विन को अच्छे से खेला बेन फोक्स। और उम्मीद भी करो ना, विकेट कीपर है, विकेट कीपर ही तो स्पिन रीड करेगा। बट भाई सर जडेजा और कुलदीप के आगे, लेफ्ट आर्म स्पिनर के आगे बड़े बड़े प्लेयर परेशान है, और ये भी हुए हैं, स्पेशली फोक्स हुए हैं अक्षर के सामने। सब मैचअप देख लिए, चलिए अब टीम करने चलते हैं। भाई जब टीम सिलेक्ट करने आए हैं, विकेट कीपिंग सेक्शन अच्छा है, क्योंकि भाई यहाँ पे बेन फोक्स और ध्रुव जुरेल है। जॉनी बेस्टो बल्ले से अभी तक काम नहीं आए हैं, हालांकि इन पे बहुत प्रेशर है। कहा जा रहा था डैन लॉरेंस को ले आओ भाई, जॉनी बेस्टो को बाहर कर दो, बहुत प्रेशर आया इंग्लैंड के कोच पे। बट मैकलम ने कहा I will back my best player Jonny Bairstow to come good. अब देखना होगा बेस्टो अपने कोच और अपने कप्तान बेन स्टोक्स को क्या करके दिखाते हैं इस मैच में। हालांकि I still feel कि Ben Foakes being a wicket keeper आपको थोड़े कैचेस स्टंप के एडवांटेज देते हैं। Same goes for Dhruv Jurel. मुझे तो बल्लेबाजी भी ध्रुव जुरेल की अच्छी लगी थी, बट मैं अभी बेन फोक्स के साथ जा रहा हूं इस पॉइंट से कि इनकी बल्लेबाजी दो बार आई जाएगी, Dhruv Jurel might only get to bat once, ऐसा चांसेस हैं, ठीक है। तो विकेट कीपर थोड़ा सा अपना चॉइस भी कर सकते हो। मैं गया हूं जिसके साथ मैंने आपको बता दिया, mister Ben Foakes wicket keeper and five down बल्लेबाजी। अब बल्लेबाजी में भाई जायसवाल का बल्ला इतना बोल रहा है तो लेना तो पड़ेगा। और भाई दो मैच में डबल सेंचुरीज, सीवीसी के भी ऑप्शन बन गया, पहले मैच में अस्सी की नॉक थी, क्रम्बली विकेट हुआ तो मैं शायद सीवीसी ना करूं, अदरवाइज वीसी की उम्मीद आप कर सकते हो कि जायसवाल को कर लूं मैं।
रोहित शर्मा का फॉर्म ठीक है, पिछले मैच में शतक आया। Ben Duckett is actually one player जो इंग्लैंड से बहुत बढ़िया खेले हैं, ठीक है। एंड बुमराह इस बार नहीं है तो आई थिंक बेन डकेट का रोल अच्छा खासा रहेगा। शुभमन गिल एक नॉक इनका हर मैच में अच्छा आ रहा है, एक बार ये जल्दी आउट हो रहे हैं। सरफराज खान मैंने लास्ट मैच में लिए थे, क्यों लिए थे आप देख के समझ गए भाई, बहुत बढ़िया खेल रहा है। और मैं ना टैलेंट को बैक करता हूँ, बंदा इतना टैलेंटेड है, चार पांच साल से वेट कर रहा था, रन पे रन मारे हैं रणजी में इसने। और भाई अगर आप इंडियन कंडीशन में ऐसे प्लेयर को लेके आओ ना जो इंडिया में ही चल रहा है लगातार, वो आके काम करता है, भाई प्रॉब्लम ही नहीं हो रही थी इनको पिछले मैच में। रन आउट हुए नहीं तो पूरे मैच में आउट नहीं होते, रन आउट हुए हैं सिर्फ, बहुत बढ़िया खेले थे। स्टोक्स माइट बॉल, एक आधी बल्ले से इनिंग्स अच्छी आ रही है। ओले पॉप का पहले मैच की इनिंग्स लाजवाब थी, उसके बाद काम ज्यादा नहीं बना। जैक क्रॉली सेकंड में टेस्ट मैच में सत्तर सत्तर की दोनों का ही दोनों इनिंग्स में, उसके अलावा काम ज्यादा नहीं बना। राहुल अवेलेबल नहीं है, रजत पटीदार ने अच्छा नहीं किया, पडिक्कल आते भी हैं तो मैं ट्राई अभी नहीं करूंगा। मैं ऑलराउंडर्स पे जडेजा, रूट, अश्विन, भाई जो डाले स्पिन वो है किंग, ये तो आपको पता ही है इंडिया में, तो ये तीनों को मैंने रखा है। रूट तो बहुत बढ़िया बल्लेबाज है, हालांकि इस बार बल्लेबाजी ज्यादा चला नहीं, ग्रैंड लीग में ट्राई करना सीवीसी। जडेजा और अश्विन आपके मेन की विकेट टेकर्स हैं, specially in absence of Bumrah, तो दोनों को मैं रख के ही चलूंगा और बैट से भी वो कंट्रीब्यूट करते हैं टेस्ट मैचेस में। लॉरेंस खेल नहीं रहे, सुंदर खेल नहीं रहे, अक्षर पटेल अगर आते हैं टीम में मेरी टीम में रहेंगे, बट मैं अभी बॉलिंग में जा रहा हूँ। हार्टले, कुलदीप, ये दो बॉलर मुझे चाहिए चाहिए। हार्टले इंग्लैंड का हार्ट लिए थे पहले मैच में क्योंकि बहुत अच्छे से जितवाया था, बहुत विकेटें थी, और इस बार सिक्स डाउन बैटिंग भी है। रेहान अहमद नहीं खेलेंगे तो इनका बल्ले से ज्यादा उपयोग हो सकता है, वैसे तो अभी भी मार रहे हैं बीस पच्चीस रन पर मैच, देन आपको विकेट भी दे जाते हैं, तो अच्छे ऑप्शन है। कुलदीप यादव चाइना मैन गेंदबाजी करेंगे, दो मैच खेले हैं, दोनों में चार चार विकेट निकाली है, तो पॉइंट अच्छे आपको दे रहे हैं। सिराज एक मैच में चार विकेट निकाले थे, एक मैच में अच्छा नहीं खेले। बुमराह अनअवेलेबल हो गए हैं, देखो लिखा ही आ गया अब तो। मार्क वुड अभी खेलेंगे नहीं, played last match but will not play this match, ध्यान रखना। रेहान अहमद लास्ट मैच खेले, ये मैच नहीं खेलेंगे। बाई चांस खेल जाए तो अच्छे लेग स्पिनर है। अब मैं बताता हूँ बाई चांस क्यों, इंग्लैंड ने अपनी ग्यारह नाम कर दी है, उसमें रेहान का नाम नहीं है। इंग्लैंड ने बोल दिया हम यही इलेवन खिलाएंगे जो मैंने आपको दिखाई है, बट उसके बाद स्टोक्स ने कहा पिच मुझे देखने में थोड़ी हरी लग रही थी, अंदर से तो ये कुछ और ही निकली। उस वजह से अगर ओवरनाइट कोई चेंज हो जाता है और एक स्पिनर ऐड हो जाता है रेहान अहमद जैसा, फिर आप समझ जाना पिच बहुत टर्न होने वाली है, इसीलिए रेहान आए। अदरवाइज आप वही टीम एक्सपेक्ट करो, आई डोंट थिंक आएंगे। जेम्स एंडरसन भी आई डोंट थिंक कि इनसे कम कोई खिलाड़ी है वर्ल्ड में एज फास्ट बॉलर, वर्ल्ड में इनसे ज्यादा विकेट्स किसी ने नहीं निकाली इस टाइम पे जो खेल रहे हैं प्लेयर्स में, among the non retired players. बहुत अच्छे विकेट टेकर हैं, टेस्ट में जवाब नहीं है, पूरी दुनिया में विकेटें निकाली है। इन्होंने अपने कोच ब्रेंडन मैकेलम को भी बोल्ड करा हुआ है, सोचो ऐसे लेजेंड है ये, अपने कोच को भी बोल्ड करा हुआ है और वो प्लेयर कोच बन चुका है इनका अब। मुकेश कुमार पेसर, आकाशदीप, हो सका है आकाशदीप का आपने जब देखा हो स्टैट्स आपको अच्छा लगा हो और आप ग्रैंड लीग में ट्राई करो, बट मैं स्मॉल लीग में नहीं ले रहा। शोएब बाशिर आ सकते हैं, शोएब बाशिर जो खेले थे मैच विकेट भी निकाली थी चार, इसीलिए मैं बैक कर रहा हूँ, कोई जरूरी नहीं है लेना। ओले एडवर्ड रॉबिन्सन तेज गेंदबाज है, मीडियम पेस करते हैं, स्विंग करते हैं, इंग्लैंड के सामने, इंग्लैंड के लिए इंडिया के सामने अच्छा रिकॉर्ड है, बट वो मैचेस इंडिया में नहीं इंग्लैंड में खेले गए थे।
भाई रिकॉर्ड बढ़िया है इंडिया के सामने, हेड टू हेड बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है। रोहित शर्मा को भी कई बार आउट किया, बट वही बात है वो मैचेस इंग्लैंड में हुए थे। हालांकि ओले एडवर्ड रॉबिन्सन बल्ले से शॉट भी लगा लेते हैं, तो एक डिफरेंशियल का काम कर सकते हैं। गस एटकिंसन बेंच पे हैं। तो भाई ये तो मेरे फाइनल प्लेयर्स हैं, ये तो मुझे प्लेयर चाहिए ही। अब मुझे दो प्लेयर और चाहिए जो मैं कोशिश करूंगी भाई बैटर्स में लूं। बेन डकेट की मुझे बल्लेबाजी देख के मजा आ रहा है, काफी अच्छा खेल रहे हैं, इसलिए मैं बेन डकेट को रख रहा हूं। अब मैं रोहित शर्मा और शुभमन गिल में कंफ्यूज हूं। रोहित शर्मा I think ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी से खेल रहे हैं, बट शुभमन गिल कैचेस भी मुझे ज्यादा देते हैं स्लिप में, प्लस एक ना एक नॉक अच्छा आ रहा है, इसीलिए मैं उनके साथ गया हूं। If you want Rohit Sharma आप बेन डकेट की जगह ले सकते हो, ठीक है। ये शुभमन गिल का चयन देख लो, नहीं करना तो आप कोई और डिफरेंशियल भी ले सकते हो, समवन लाइक ओले रॉबिन्सन, सिराज, आपकी मर्जी है। मेरी कैप्टनसी तो भाई जडेजा पे ही जाएगी भाई, जिस हिसाब से जडेजा खेल रहे हैं डेफिनेट कैप्टन ऑप्शन है, मेरे तो कैप्टन जडेजा ही रहेंगे। वाइस कैप्टनसी के दो विकल्प है, जायसवाल और अश्विन। अगर मुझे विकेट लगी कि क्रम्बल ज्यादा हो सकती है, खराब ज्यादा, तो अश्विन मेरे वीसी, और अब ना बुमराह नहीं है, सो जडेजा और अश्विन को ही काम करना है विकेटों में। बुमराह के ना होने से अश्विन की इंपॉर्टेंस बढ़ गई है, अदरवाइज तो जायसवाल ही बेस्ट सीवीसी बन रहे हैं, 200-200 रन करके आए हैं, तो जायसवाल और अश्विन में आप सीवीसी कर सकते हो। मेरे फिलहाल मेरे जो रीजन है उसकी वजह से अश्विन है, बट मैं जायसवाल को कंसिडर करूंगा अगर मुझे पिच अच्छी लगी, अगर इंडिया बैट फर्स्ट हुई, इफ इंडिया बैट फर्स्ट भी हुई, फिर आप जायसवाल को भी वाइस कैप्टन कर सकते हो, ठीक है। अभी मेरे कैप्टन कौन है मैं फिर से बता रहा हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, जडेजा, सर जडेजा और वाइस कैप्टनसी अश्विन। आप चेंज करके इसमें डेफिनेटली जायसवाल पे जा सकते हो। टीम आपको दिख रही है, लेकिन मैंने सारी बातें आपको बताई हैं। चैनल पे सब्सक्राइब जरूर करिए, डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, जरूर ज्वाइन करिए। अगली वीडियो में मिलने आता हूं, तब तक ध्यान रखिए।